तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करूंगा एक supernatural horror movie को जिसका बहुत टाइम से सभी को इंतजार था। इस मूवी का नाम है The Boogeyman, जो कि 1973 में आई Stephen King की शॉर्ट स्टोरी The Boogeyman से ही इंस्पायर्ड है। तो यहाँ पर उनका भी इन्वॉल्वमेंट है। काफी इंटरेस्टिंग मूवी होने वाली है, उम्मीद करता हूँ कि आपको जरूर पसंद आएगी। इस मूवी को डायरेक्ट किया है रॉब सैवेज ने। मूवी 35 मिलियन डॉलर्स में बनी है और फिलहाल थिएटर पर अवेलेबल है, तो अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो सबसे पहले थिएटर में जाकर देख लीजिए, क्योंकि वीडियो के अंदर स्पॉयलर्स होने वाले हैं। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं एक बच्ची को जिसके पास कोई शैडो आती है और मॉन्स्टरस वॉइस में बात करने लगती है, जिसको देखकर वो बच्ची बहुत डर जाती है और रोने लगती है। अब सडनली ही वो शैडो मॉन्स्टर उसके करीब आ जाता है और उसको खत्म कर देता है, जिसके साथ ये सीन भी यहीं पर शिफ्ट होता है। अब हम देखते हैं सैडी हार्पर को, जो कि अपनी मदर की ड्रेस देखकर इमोशनल हो रही थी, जो कि कुछ ही समय पहले एक एक्सीडेंट की वजह से इस दुनिया से जा चुकी हैं। अब उनके जाने का दुख सैडी को बहुत ज्यादा है और इससे वो कोप अप होने की कोशिश कर रही है, लेकिन हो नहीं पा रही। वहीं दूसरी तरफ उसके फादर विल भी अपनी वाइफ के जाने से अंदर से टूट गए हैं, जो कि बाहर से इन चीजों को शो नहीं करते ताकि उनके बच्चे खुद को संभाल पाए। और अब विल भी बच्चों पर अच्छे से ध्यान नहीं दे पा रहा था। अब सैडी की एक छोटी बहन Sawyer भी है, जिसे एक फोबिया है कि वो लाइट ऑफ होने के बाद नहीं सो सकती, ऐसा अंधेरे से उसको बहुत डर लगता है और किसी भी नॉर्मल बच्चे की तरह उसको यही लगता है कि कोई भूत प्रेत या फिर मॉन्स्टर उसके पास आ जाएगा। अब विल उन दोनों को स्कूल छोड़ने जा रहा होता है, जहां पर सैडी अपनी मदर की ड्रेस पहनकर आई थी, जिस पर एक लड़की उसको समझाती है कि उसे इन सब चीजों से अब बाहर आना चाहिए, लेकिन सैडी की इस बात पर उससे बहस हो जाती है और वो ड्रेस के ऊपर योगर्ट गिरने से वो खराब भी हो जाती है, जिससे कि सैडी दुखी होकर वापस घर चली आती है। अब घर पर हम विल को देखते हैं, जो कि असल में एक थेरेपिस्ट है और घर पर थेरेपी करता है। अब उससे मिलने अचानक से ही एक अजीब सा आदमी लेस्टर बिलिंग्स आता है और पहले तो विल उसको कहता है कि उसे पहले अपॉइंटमेंट लेनी चाहिए थी, लेकिन वो कहता है कि उसका उससे बात करना बहुत जरूरी है और अब विल उसकी थेरेपी के लिए उसको बैठा देता है। अब वो अपने सेशंस को रिकॉर्ड करने लगता है और तभी लेस्टर उसे कुछ अजीब चीजें कहता है, यानी कि वो यहाँ पर इन थेरेपीज वगैरह के लिए नहीं आया था। वो बताता है कि कुछ ही टाइम पहले उसकी इन्फेंट बच्ची की सिड से डेथ हो गई, जिसका मतलब यह है कि रीजन अननोन था और फिर तब से ही वो और उसकी वाइफ ट्रॉमा में रहने लगे और अपने बाकी दो बच्चों पर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया करते थे। और फिर एक एक करके उनके वो दोनों बच्चे भी मारे गए जिन्हें किसी शैडो मॉन्स्टर ने मारा था, जिसकी वो उनको ड्राइंग भी दिखाता है जो उन बच्चों ने बनाई थी। और वो विल से कहता है कि उसको उसकी बात समझनी चाहिए क्योंकि रिसेंटली उसकी भी वाइफ खत्म हुई है और वो शैडो मॉन्स्टर तभी आता है जब पेरेंट्स बच्चों पर ध्यान नहीं देते। और लेस्टर कोई और नहीं बल्कि मूवी की स्टार्टिंग में जो बच्ची थी जिसको शैडो मॉन्स्टर ने मार दिया था वो उसका ही फादर है। खैर अब ये सब सुनकर विल को काफी वियर्ड लगता है और वो पुलिस को कॉल करने चला जाता है। उसको वो साइको किलर लग रहा था। खैर अब तक सैडी भी घर आ जाती है और लॉन्ड्री में वो उस ड्रेस को डालने जाती है जिसे अपनी मदर की वर्कशॉप से कुछ आवाजें आ रही थी, जिनको वो देखने जाती है और लेस्टर भी उसको दूर से ही देख रहा था।
खैर, अब वो वर्कशॉप में देखती है तो वहाँ पर तो कुछ नहीं था, लेकिन क्लोजेट के अंदर से उसे कुछ आवाजें आती है और अब वो अंदर जाती है, लेकिन तब तक विल भी वहाँ आ जाता है और वो दोनों लेस्टर को क्लोजेट के डोर से लटका हुआ पाते हैं और बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं एज वो मारा गया था। अब अगले सीन में पुलिस वहां पर आती है और विल के साथ पुलिस को भी यही लग रहा था कि यहाँ पर उसने खुद को खत्म कर लिया, लेकिन सैडी कहती है कि शायद ऐसा नहीं है क्योंकि उसने यहाँ पर पहले हाथापाई सुनी थी, लेकिन कोई भी उसकी बात पर ध्यान नहीं देता। अब रात को विल सॉयर को सुलाता है और वो ना डरे तो क्लोजेट में भी चेक करता है कि वहां पर कोई मॉन्स्टर नहीं है। खैर, वो सैडी के पास जाता है और उससे कुछ बात करके सोने चला जाता है और हम उन दोनों को ही समझ पाते हैं कि वो अपने लव्ड वंस यानी कि अपनी वाइफ और अपनी माँ के जाने से कितने दुखी हैं और अंदर से ट्रॉमा से जूझ रहे हैं। अब सैडी इंटरनेट के ऊपर डेड से बात करने का तरीका देखने लगती है, जिसमें उसे मिलता है एक कैंडल या फिर कुछ लाइट करो और फ्लेम के मूव होने का मतलब है कि उनके लव्ड वन की स्पिरिट्स उनके आसपास है। इधर हम सॉयर को देखते हैं जिसके क्लोजेट से आवाज आने से उसकी नींद खुल जाती है और वो ये देखती है कि कोई चीज क्लोजेट से भागकर बेड के नीचे गई है। अब वो नीचे देखती है तो उसे कोई मॉन्स्टर दिखता है जिससे डर कर वो बेड से गिर जाती है, लेकिन अचानक से ही ऐसा होते ही वो मॉन्स्टर वहां से गायब हो जाता है। अब वो सैडी के पास जाती है और उसे मॉन्स्टर के बारे में बताती है, लेकिन उसको लगता है कि वो ऐसे ही डर रही है। अब सॉयर का एक दूध वाला दांत जो होता है वो थोड़ा सा ढीला हो जाता है और सैडी उसे निकालने के लिए उस पर एक स्ट्रिंग बांध देती है और उसका जो दूसरा सिरा होता है वो दरवाजे पर बांधती है, लेकिन वो डोर अपने आप ही बंद हो जाता है और दांत टूट जाता है। लेकिन सॉयर को संभालने में वो ध्यान नहीं दे पाती कि डोर उसने बंद किया ही नहीं था और अब वो उसे आज अपने पास ही सुला लेती है और हम किसी को वो दांत वाली स्ट्रिंग खींचते हुए भी देख पाते हैं, यानी कि इस घर के अंदर कोई ना कोई तो जरूर है। अब अगले दिन वो दोनों उनकी फैमिली थेरेपिस्ट डॉक्टर वेलर से थेरेपी सेशंस के लिए जाती है, जहां पर विल को जाना था, लेकिन वो कभी अपनी थेरेपी के लिए जाता ही नहीं था। अब डॉक्टर से बात करते हुए सॉयर उन्हें मॉन्स्टर के बारे में बताती है और वो साथ में सैडी उसको समझाती है कि ये सब मॉन्स्टर उसके दिमाग का भ्रम है और सॉयर एक लाइट क्यूब को लाइट करके उससे कहती है कि धीरे धीरे ये ब्लिंक होकर बंद होगा और सॉयर को अभी कोई मॉन्स्टर भी नहीं दिखेगा, मीन्स कोई मॉन्स्टर है ही नहीं। लेकिन सॉयर को वहां पर मॉन्स्टर दिखाई देता है जिससे वो बहुत डर जाती है और तभी सैडी उसको संभालती है, जिससे कि अब उसकी बातें उसे थोड़ी सीरियस लग रही थी। वो सब अब घर आ जाती हैं और रात को सैडी लेस्टर की थेरेपी सेशंस की रिकॉर्डिंग सुनती है, जिसके अंदर उसने उस शैडो मॉन्स्टर के बारे में बताया था जिसको बूगी मैन कहा जाता है और इस चीज का जिक्र यहाँ पर एक बहुत ही फेमस मूवी के अंदर किया गया है जो कि है Sinister part one and part two. और मैंने उन मूवीज को एक्सप्लेन किया है, उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मिल जाएगा, जाकर देखना, वहां पर काफी अच्छी तरह से बूगी मैन को समझाया गया है। और अब सैडी यहाँ पर लेस्टर के बच्चों के द्वारा बनाई गई ड्राइंग्स को भी देखती है। दूसरी ओर बूगीमैन फिर से सॉयर को हॉन्ट करता है और वो डर कर सैडी के पास आती है और उस ड्राइंग को देखकर कहती है कि यही वो चीज है जिससे कि वो डर रही है और यही चीज उसको हॉन्ट कर रही है। अब सैडी को उसकी बातें काफी सीरियस लगती है और अगले दिन वो अपनी फ्रेंड के साथ लेस्टर के घर निकल जाती है, जहां पर कोई नहीं मिलता और वो यहाँ पर अजीब सी रूट्स को देखती है जो कि हर जगह पर फैली हुई थी और ऐसी ही कुछ और रूट्स उसके घर पर भी आने लगी थी, यानी कि उनके घर पर बूगीमैन का हमला हो चुका था।
खैर, अब यहाँ पर वो अपना नंबर छोड़कर ऊपर चेक करने जाती है तो उसे लेस्टर की वाइफ रीटा मिलती है, जो कि इस फैमिली में अकेली ही बची है। साथ ही साथ वो थोड़ी सी मेंटली अनस्टेबल भी हो चुकी है, जो कि अपने साथ हमेशा एक शॉटगन रखकर बहुत सारी कैंडल्स जलाकर बूगी मैन को हंट करने का इंतजार कर रही है, यानी कि वो अपने बच्चों की और अपने पति के मौत का बदला लेना चाहती है। अब सैडी उसे बूगी मैन के बारे में पूछती है और वो भी वही बताती है कि बूगी मैन ने ही उसके बच्चों को खत्म कर दिया और वो ट्रॉमा से आता है, ट्रॉमा से ही पावरफुल होता है। जिस फैमिली के अंदर ट्रॉमा होता है वहां पर वो अपना घर बना लेता है, यानी कि वो रूट्स कुछ और नहीं बल्कि उसका घर है। उसका कहना था कि वो बच्चों को अपना शिकार बनाता है और यहाँ पर हम ये भी समझ पाते हैं कि सबसे पहले बोगीमैन लेस्टर के घर पर आया था उसके और उसकी फैमिली के ट्रॉमा पर फीड करने के लिए, जिसके बाद में वो ताकतवर हुआ, उसके बच्चों को खत्म कर दिया और फिर वो लेस्टर के साथ ही ट्रेवल करके अपने अगले सबसे परफेक्ट टारगेट के घर पर पहुंचा, जो कि कुछ और नहीं बल्कि यहाँ पर सैडी का ही घर है, क्योंकि उनकी मदर की रिसेंटली ही डेथ हुई थी और वो तीनों ही यहाँ पर ट्रॉमा से जूझ रहे थे। और सबसे बड़ी बात कि बच्चों की मॉन्स्टर वाली बात पर कोई यकीन नहीं करता, तो बूगी मैन के लिए ऐसे में घर पर आना काफी आसान है। अब रीटा जो कि मेंटली इल थी, सैडी पर गोलियां चलाने लगती है, जिससे बचने के लिए वो वहां से भाग जाती है। खैर, अब अगले सीन में वो घर आती है जहां पर सॉयर उससे बात करने की कोशिश करती है, जिसको वो डांटने लगती है कि कोई भी मॉन्स्टर नहीं होता, लेकिन तभी डोर तोड़कर बूगी मैन उस पर अटैक कर देता है और उसकी नींद खुल जाती है। ऐसी एक नाइटमेयर था। खैर, अब उसे उसकी मॉम के वर्कशॉप से कुछ आवाजें आने लगती हैं और वो वहां पर जाकर देखती है तो उसके फादर अपनी वाइफ के सामान को बाहर हटा रहे थे ताकि उनसे उसे उसकी वाइफ की याद ना आए, लेकिन सैडी उस सामान को बाहर फेंकने से मना करके उसे वापस रख देती है। अब वो उस सामान को देखने लगती है, कुछ चीजें अपने पास भी रख लेती है और अब उसे अपने आसपास कुछ हलचल महसूस होती है और वो लाइटर जलाकर अपनी मदर की प्रेजेंस फील करने की कोशिश करती है, लेकिन उसे उनकी सिर्फ एक झलक या फिर विजन दिखता है और लाइटर अचानक से बंद हो जाता है, जिसके बाद वो अपने रूम में आ जाती है। अब अगले दिन वो अपने स्कूल में थी जहां पर उसकी फ्रेंड उससे बात करके उसको लाइट अप करती है और वो उसके घर नाइट आउट के लिए आने के लिए कहती है, जिस पर सैडी मान जाती है। अब रात को वो तैयार होती है और उसकी फ्रेंड्स घर आ जाती हैं, जो कि थोड़ा वीड स्मोक करके बात करने लगती हैं, लेकिन तभी सडनली सैडी काफी ज्यादा कफ करने लगती है और वॉशरूम चली जाती है, जहां पर उसके मुंह से स्ट्रेंजली वो स्ट्रिंग वाला सोयर का दांत निकलता है, जिससे वो बहुत परेशान थी और उसकी दोस्त भी वहां पर आ जाती है तो वो खुद को संभालने लगती है। अब उसकी फ्रेंड्स उसकी मदर की वर्कशॉप देखने को बोलती हैं और वो उन्हें वो दिखाने के लिए ले जाती है और क्लोजेट भी ओपन करती है, जिसके अंदर जाते ही डोर लॉक्ड हो जाता है और वो अकेले अंदर फंस जाती है, जिसे अब पहली बार बूगी मैन हॉन्ट करता है। लेकिन अब तक डोर ओपन हो गया था और वो झटके से बाहर आती है, जिससे उसको ऐसा लगता है कि उसकी दोस्तों ने उसके साथ मजाक किया और डोर को लॉक किया और वो उनसे काफी लड़ने लगती है, लेकिन वो सब यही कहती हैं कि वो अपने आप ही लॉक हुआ था, इवन वो तो उसे ओपन करने की भी कोशिश कर रही थी और वो सब अब गुस्से में वहां से चली जाती हैं। और बूगी मैन की ये ट्रिक थी ताकि वो अपने दोस्तों से भी दूर हो जाए। अब हम सैडी की छोटी बहन सॉयर को देखते हैं जो कि टीवी देख रही थी, लेकिन तभी वहां पर भी बूगी मैन आ जाता है और उसको हॉन्ट करता है।
जिससे कि वो छुपने की कोशिश करती है, लेकिन वो उस पर अटैक कर देता है, जिससे वो थोड़ी घायल हो जाती है और विल उसे हॉस्पिटल लेकर जाता है। अब हॉस्पिटल में सॉयर को होश आता है, जो कि फ़िलहाल ठीक थी, और वो अपनी बहन सैडी को boogeyman के बारे में बताने लगती है, जिसको अब उसकी बातों पर भरोसा हो गया था, क्योंकि उसने खुद यहाँ पर boogeyman को फेस किया था। सैडी अब बाहर आती है और एक रूम में विल अकेला बैठा हुआ था और काफ़ी परेशान था, जिसको वो बताती है कि boogeyman रियल है और उसने भी उसको देखा है, लेकिन विल कहता है कि वो वीड से हाई है इसलिए ऐसा बोल रही है, जिस पर वो गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है। यानी कि पिता को पता था कि उसकी बेटी वीड स्मोक करती है। खैर, अब तभी उसे रीटा का कॉल आता है, जो कि उससे कहती है कि वो उसके घर आ जाए क्योंकि उसे boogeyman को खत्म करने का तरीका मिल चुका है। खैर, अब रात हो चुकी थी और सैडी रीटा के घर चली जाती है। वो उससे boogeyman को खत्म करने का तरीका पूछती है, जिसके अंदर कुछ ट्रैप्स लगाए गए थे जिसमें फंसने से बुलेट्स फायर होंगी और boogeyman मारा जाएगा। लेकिन उसने सैडी को अपने पास बुलाया है ताकि वो boogeyman को अपने तक ला पाए, यानी कि वो उसको चारे की तरह इस्तेमाल कर रही थी और वो सैडी पर अटैक करके उसको बाँध देती है। अब कुछ ही पलों में वहाँ पर boogeyman आ जाता है, जो कि ट्रैप स्ट्रिंग से टकरा जाता है और एक साथ कई बुलेट्स उस पर फायर हो जाती है और वो नीचे गिर जाता है और ब्लीड भी करने लगता है। अब रीटा उसके पास आकर उसे और शूट करती है, लेकिन वो अभी भी ज़िंदा था और उसको जान से मार देता है। लेकिन सैडी के हाथ यहाँ पर खुल चुके थे, जिससे उसे यहाँ से भागने का मौका मिल जाता है और वो वहाँ से भाग जाती है। यानी कि ये एंटिटी सुपरनैचुरल तो है, लेकिन इसको हर्ट किया जा सकता है। खैर, अब वो अपने फादर को कॉल करती है और वो उसको कुछ समझाए। उससे पहले ही उसका फादर ये कहता है कि वो सॉयर के साथ घर आ चुका है और सैडी उसे घर से बाहर जाने का बोलती है, लेकिन अब तक boogeyman उन दोनों को खींच लेता है। अब वो भागकर घर जाती है और उन दोनों को ढूँढने लगती है, जिसे क्लोजेट में छुपी हुई सॉयर मिल जाती है, जिसने अपने आसपास क्रिसमस लाइट्स लपेटी हुई थी, ताकि कुछ वक्त के लिए boogeyman उससे दूर रहे, क्योंकि वो लाइट से डरता था और दूर रहता था। अब वो दोनों ही अपने पिता को ढूँढने लगती हैं और बेसमेंट में आती हैं, जहाँ पर उनको विल मिल जाता है, जिसे boogeyman ने कैद करके रखा था, और वो उसे नीचे छोड़कर उन दोनों पर अटैक करता है और इसी बीच एक फ्यूल कैन वहाँ पर गिरता है और वो दोनों घायल हो जाती हैं और सोयर बेहोश हो जाती है। अब boogeyman सैडी पर अटैक करता है और उसे खाने लगता है, लेकिन तभी विल उस पर अटैक करके सैडी को बचा लेता है और अपनी दोनों बच्चियों को संभालता है। अब तभी सैडी को याद आता है कि उसके पास उसकी माँ का लाइटर था, जिसको वो ऑन करके boogeyman को दूर रखने लगती है, लेकिन वो धीरे धीरे उनके करीब आ रहा था। और अब उस लाइटर की फ्लेम एक साइड मूव करती है, मीन सैडी की मदर उनके आसपास ही है एज अ स्पिरिट। और अब उनके अंदर हिम्मत आ जाती है और वो एक स्प्रे से आग फैलाकर boogeyman को दूर धकेलती है। और अब सॉयर boogeyman पर फ्यूल डाल देती है और सैडी उसको आग लगा देती है, जिससे कि वो जलने लगता है। और अब तक उसकी रूट्स पूरे घर में फैल गई थी, जो कि धीरे धीरे उसके साथ जलकर राख होने लगती हैं। और विल दोनों बेटियों के साथ बचकर बाहर आ जाता है और वो तीनों boogeyman को जलकर राख बनता हुआ देखते हैं। और यहाँ पर एक तरह से अकेला boogeyman नहीं है, बल्कि उनका ट्रॉमा भी जला है और यहाँ पर ये उसको ही इंडिकेट करता है। इसको आप एज अ रेफरेंस भी यहाँ पर ले सकते हो कि boogeyman कुछ और नहीं, बल्कि उनके अंदर का ट्रॉमा है, जिसको उन्होंने फाइनली जला दिया।
और ये इस चीज़ को भी इंडिकेट करता है कि वो अपने लव्ड वंस के जाने के बाद में काफ़ी ज़्यादा ठीक हो गए हैं और उस चीज़ को एक्सेप्ट कर चुके हैं। और अब विल भी अपनी बेटियों पर पूरा ध्यान देकर एक अच्छा फादर बनने की कोशिश करेगा और इसी चीज़ को मूवी के अगले सीन में वो डॉक्टर वेलर की थेरेपी सेशन में कहता है। और फाइनली उसने थेरेपी लेना शुरू कर दिया था और वो लोग अपने ट्रॉमा मीन्स बूगी मैन से पूरी तरह आजाद हो गए थे। खैर अब वो सब वहां से जाने लगते हैं कि तभी वहां पर सैडी को डॉक्टर वेलर के बुलाने की आवाज आने लगती है और वो अंदर जाती है तो उसे क्लोजेट के पास से कुछ आवाज आती है जिसके अंदर वो और हम कुछ हलचल महसूस कर लेते हैं। लेकिन तभी डॉक्टर वेलर बाहर से आती है, मीन्स क्लोजेट के अंदर कोई और नहीं बल्कि बोगी मैन है और सैडी उसे ओपन करने के बजाय बंद कर देती है। मीन्स अब ना वो ट्रॉमा को अपने और अपनी फैमिली के पास आने देगी और अब ना ही बूगी मैन उनके करीब आकर उनका कुछ बिगाड़ पाएगा। यानी कि ये फिर से ट्रॉमा को इंडिकेट कर रहा था, क्योंकि हम जानते हैं कि ये ट्रॉमा इतनी इजीली खत्म नहीं होता। इसको दबाया जा सकता है, इससे कोप अप किया जा सकता है, लेकिन ये पूरी तरह कभी भी नहीं मिटता। ये हमारी यादों में हमेशा जिंदा रहता है और बूगी मैन का भी यहाँ पर इस फिल्म के अंदर यही मकसद है। और बूम, इसी के साथ में ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी the boogeyman movie की कहानी, जो कि काफी इंटरेस्टिंग तो है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा बूगी मैन को और क्लियरली दिखाया जाना था। लेकिन अल्टीमेटली मूवी ठीक है यहाँ पर। अब क्या बूगी मैन यहाँ पर जिंदा था या फिर वो मरा नहीं था? तो वो उस वक्त तो मर गया था, लेकिन असल में वो एक पैरानॉर्मल एंटिटी है, एक तरह का ट्रॉमा है और वो खुद को इजीली रीजनरेट कर सकता है। और जो कोई भी इंसान ट्रॉमा से जुड़ा होगा, बूगी मैन तो वहां पर जरूर आएगा ही। लेकिन स्टिल मुझे लगता है कि बूगी मैन का रिप्रेजेंटेशन जो यहाँ पर सिनिस्टर मूवीज के अंदर है उसको कोई बीट नहीं कर सकता। और इस बात से तो आप सबको भी एग्री करना होगा, जो सिनिस्टर मूवीज का जो डरावनापन है भाई साहब, उसको कोई बीट नहीं कर सकता। और ये वाली जो मूवी है ना, वो फिल्म एडेप्टेशन है Stephen King की 1973 के अंदर आई शॉर्ट स्टोरी the boogeyman की। तो मूवी ठीक है, देखो यहाँ पर ट्वेंटी सेंचुरी फॉक्स का यहाँ पर इंक्लूजन है तो काफी ठीक है। बाकी आप लोग मुझे बताना कि आपको ये मूवी कैसी लगी। जनरली तो इसको पॉजिटिव रिव्यूज मिले हैं क्रिटिक्स की तरफ से। मेरे हिसाब से तो मूवी ठीक है, इसको आप जरूर थिएटर पे जाकर देख सकते हो। लेकिन दुख की बात तो यह है कि यहाँ पर आसपास ये मूवी लगी ही नहीं है, काफी दूर जाकर इसको देखना पड़ा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, मूवी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।